नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the retail investor में। यहाँ पे दोस्तों जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूँ वो आप कह सकते हैं कि बहुत बहुत ही ज़्यादा खास करके रिटेल निवेशकों को परेशान करके रख चुका है। इसने जब क्वार्टर थ्री के नंबर पेश किए, आप कह सकते हैं निवेशकों को इतना बड़ा झटका लगा था। इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा हम ऑलरेडी कर चुके हैं, बट बेस्ट एग्रो में अब क्योंकि रिजल्ट के बाद एक बहुत भयंकर गिरावट ऑलरेडी स्टॉक में हो चुकी है और अभी ये आपकी स्क्रीन में दिख रहा होगा स्टॉक जो है ना दोस्तों 600, जी हाँ 600 के आसपास अब ट्रेड करता हुआ आपको ये बहुत ही जोरों शोरों से दिखाई दे रहा है। तो और निवेशक ये सोच रहे हैं कि भैया नेक्स्ट स्टेप क्या है, what what will be the next step, क्या यहां से अब जो लॉस का सिलसिला है वो लगातार जारी रहेगा और बढ़ता चला जाएगा? क्या best agro as a investor next strategy हमारी क्या होनी चाहिए, ठीक है, और क्यों अभी जो नेक्स्ट क्वार्टर आने वाला है, जी हाँ आपको ये भी पता होना चाहिए नेक्स्ट क्वार्टर जो आने वाला है उसमें वो कौन सी चीज़ है जो शायद स्टॉक को और परेशान कर रही है, कर सकती है। और प्रॉब्लम देखिए सिर्फ बेस्ट एग्रो में नहीं है, ओवरऑल जो आप कह सकते हैं बिजनेस चल रहे हैं कंपनीज के, वो एग्रोकेमिकल सेक्टर में वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। तो ऐसे सारे सवालों के जवाब इस एक वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आप बेस्ट एग्रो में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं, ये वीडियो आपके बहुत बहुत काम आएगी दोस्तों, ठीक है। आप देखिए पिछले एक साल में इस स्टॉक ने जिस प्रकार के डिजास्टर नंबर दिए हैं, ऊपरी स्तरों से अगर मैं आपको दिखाऊं जो लगभग 1300 के आसपास होते हैं, वहां से स्टॉक आपको ऑलमोस्ट 53.86%, जी हाँ 53.86% की गिरावट ये आपको ऑलरेडी दिखा चुका है दोस्तों, ठीक है, 53.86%। और आप समझें स्टॉक में और पिछले पांच साल में अगर मैं लेकर के जाऊं आपको, तो आप एक चीज समझें, स्टॉक ने आपको पिछले पांच सालों में कितने का आप कह सकते हैं रिटर्न दे दिया है, 2661%। जी हाँ, आप देखें एक समय में ये स्टॉक कितने रुपए में था, आप मैं आपको दिखाता हूं, ये 24 रुपए का स्टॉक था 1 मार्च को। वहां से जो स्टॉक ने रैली दिखाई, आप देखें एक समय में मात्र और मात्र 3-4 साल के अंदर मोर देन 6000% का रिटर्न इसने अपने निवेशकों को दिया। और फोर्टीन, सिक्सटीन फोर्टी थ्री से देखेंगे आप तो गिरते गिरते आज स्टॉक आपको 63.54% गिरावट दिखा चुका है। अब देखिए ये तो बात हो गई पास्ट की कि रिटर्न क्या है, हमको आज रिटर्न चाहिए, कल के बारे में नहीं। तो देखिए ये स्टॉक अब नीचे आता हुआ कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, ये आप कह सकते हैं, ये देखिए, ये 553 में एक छोटा सपोर्ट आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर 600 के नीचे जाता है फिर सीधा दोस्तों 465 के आसपास आपको ये स्टॉक दिख रहा है। बट मेनली मुझे ये लगता है कि ये जो रेंज है ना 500 टू 1000, ये बहुत गेम चेंजर साबित हो सकती है। और अगर ये टूटेगा तो भाई साहब ये जो गैप है ना, ये, ये शायद स्टॉक फिल करने आए। और फिर देखें आप स्टॉक फोर एटी फोर, आप कह सकते हैं यहाँ पे 460, उसके बाद चार सौ अट्ठारह रुपए के आसपास आपको आता हुआ दिखाई दे सकता है 418। लेकिन देखिए जब स्टॉक गिरता है ना तो हर कोई बहुत ज़्यादा डरता है और हर कोई एक एक छोटे छोटे जो आप कह सकते हैं पिछले पाँच छः साल में जो हो उसके सपोर्ट को देखने लगते हैं। बट पर्सनली मुझे लगता है बेस्ट एग्रो का जो वर्स्ट केस सिनेरियो हो सकता है, अगर ये 600 के नीचे लगातार रहता है दोस्तों तो एक बार 550, ठीक है, ये एक नेक्स्ट साइकोलॉजिकल सपोर्ट होगा। और अगर ये टूटता है ना दोस्तों तो फिर मुझे नहीं लगता स्टॉक 510 टू 530 को तोड़ करके कहीं जाता हुआ आपको बहुत ज़्यादा नीचे दिखाई देगा, क्योंकि समझिए ऑलरेडी सभी चीज़ें अब प्राइसिंग हो चुकी हैं। और ये जो प्राइसिंग आपको दिख रहा है ना, ये सेक्टर वाइज भी है। देखिए एग्रोकेम सेक्टर के आप कोई भी स्टॉक उठा ले, ठीक है, एक दो को छोड़ के सभी ने बहुत ज़्यादा परेशान किया है, बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है, ठीक है। और बेस्ट एग्रो को आप देखें तो ये तो भाई साहब 62% टूट चुका है, 62.59% के आसपास ऊपरी स्तरों से। अब एज ए इन्वेस्टर आपको दो ती-, दो तीन चीज़ें समझनी पड़ेंगी कि कंपनी दोस्तों बेस्ट एग्रो मैं आपको दिखाऊंगा, ये कोई बहुत ह्यूज कंपनी नहीं है, ये छोटी कंपनी है, ये चीज़ ध्यान में रखें। और ऐसी कंपनियां जो भागती हैं तो उतनी तेजी से गिरती ही हैं, ये मैं हमेशा बात कहता हूं। और एज ए इन्वेस्टर आपको ये चीज़ अपने दिमाग में ज़रूर से ज़रूर बैठा के रखनी है, ठीक है। ये तो हो गई बेस्ट एग्रो की बातें। अब भाई साहब ये चीज़ें गिरी यहाँ पे बड़े स्तरों पे। अब best agro as a stock आप देखेंगे तो अब इसके लिए ना बहुत ज़्यादा गिरने की बजाय ऊपर जाना भी थोड़ा मुझे अभी टफ लग रहा है। क्यों टफ लग रहा है आप समझिए। पहले तो भाई साहब आप 600 के एक बड़े जो साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है इसको तोड़ करके ऊपर जाओगे, उसके बाद आप देखेंगे तो मुझे ये लग रहा है कि भाई इसके पास हर थोड़े थोड़े समय में, ना ज़्यादा पीछे नहीं चलते, हम एक साल ही पीछे चलते हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे कि भाई अभी तो इसको ये जो गैप है इसे ही फिल करके ऊपरी स्तरों में आप देखेंगे सीधा, ये सीधा आपको ये देखिए एटलीस्ट 783 के आसपास अगर ये टूटता है दोस्तों, 800 के ऊपर जाता है, तब जाकर के कोई बहुत पॉजिटिव मुझे दिखेगी। जी हाँ, जब तक बेस्ट एग्रो 800 के ऊपर नहीं चला जाता ना, तब तक प्लीज कोई भी डिसाइसिव मूव इस स्टॉक से मत लीजिएगा। हाँ, बीच बीच में कुछ जंप आते रहेंगे, छोटे मोटे बड़े बड़े छोटे से थोड़े ये एक दो दिन के, तो उससे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होकर एकदम निवेश नहीं करने लग जाना है।
अगर आप एक, आप एस I P investor नहीं कह लीजिए या धीरे धीरे एक्यूमुलेशन नहीं करते हैं तो आप एटलीस्ट 800 को टूटने का मौका दें, ठीक है, 800 के लेवल के आसपास टूटने का मौका दें। या ये जो भैया गिरावट हो रही है इसमें हर थोड़े थोड़े में 2 3 या 4 5 ऐसे स्टॉक को एक्यूमुलेट करते रहें, क्योंकि देखिए बेस्ट यहाँ से स्टॉक एकदम ही गायब हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं है। कंपनी जिस तरह से लगातार इनोवेशन करती है, क्योंकि मुझे बेस्ट एग्रो सबसे ज़्यादा जो मुझे पसंद है वो यही है, कंपनी की जो प्रोडक्ट है, कंपनी का जो बिजनेस है, वो इतने शानदार तरीके से इनोवेटिव है, इतना आप कह सकते हैं इतने शानदार इनोवेशंस करते हैं कि ये अपने आप में बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहते हैं, ठीक है। और बात इतनी सी नहीं है भाई साहब, आपको मैं ज़रा दिखाऊं, आप देखें ज़रा सा, जो बेस्ट एग्रो है इसने आपको निचले स्तरों से, सिर्फ 5 साल में बात कर रहा हूं, निचले स्तरों से आपको ऊपर तक जाएंगे तो 7350 के रिटर्न दिए हैं। भैया जो स्टॉक ना 7000% का रिटर्न दे दे सिर्फ 3 साल के अंदर अंदर दोस्तों, ठीक है, उससे अगर आप ये सोचो तीन साढ़े तीन, मैं कहता हूं मोटा मोटी 4 साल आप ले लीजिए, 4 साल में अगर 7000% का रिटर्न दे रहा है तो भाई साहब उसके बाद आपको प्रॉफिट का स्टॉक से चुपचाप से निकल जाना चाहिए और इंतजार करना चाहिए कब गिरावट हो और हम नेक्स्ट एक्यूमुलेशन स्टार्ट करें, ठीक है। तो ये तमाम चीजें। अब आते हैं कुछ अन्य चीजों में। देखिए बेस्ट एग्रो मात्र 1400 करोड़ के आसपास की कंपनी है और मैं इसीलिए कह रहा हूं इस प्रकार कंपनियां जब नीचे आती हैं, बहुत तेजी से नीचे आती हैं, ऊपर जाती है तो बहुत शानदार रैली होती है। स्टॉक की पी देखिए 8.32 पे ट्रेड कर रहा है, इंडस्ट्री की पी 38 है। इंडस्ट्री की पी से आपको कितना सस्ता मिल रहा है। बुक वैल्यू 298 है और आप देखें तो आप कह सकते हैं 2 टाइम्स के आसपास ये अभी अब आ चुकी है अपने बुक वैल्यू से, जो कि बहुत सस्ती हो जाती है, ठीक है। पेट्रोस्की स्कोर 5 है, कोई बहुत खराब नहीं है। डेट इक्विटी 0.84 है भाई साहब, एक से नीचे है तो कंफर्टेबल है। इतना ही नहीं, 10 रुपए की फेस वैल्यू का स्टॉक है, स्टॉक की जो फेस वैल्यू है वो 10 रुपए है दोस्तों, ठीक है। लेकिन देखिए प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, प्रॉब्लम इनके नंबर्स पे आ रही है। मैं आपको दिखाता हूँ, 1 मिनट, हम थोड़ा नीचे चलते हैं। अब आप यहाँ देखें कॉन्स क्या है, वर्किंग कैपिटल बढ़ गया है, प्रोस में एक भी नहीं दिखा रहा है। मैं जरा क्वार्टरली नंबर शो करता हूँ। आप देखें मात्र 314 करोड़ की आपने सेल्स की है, जो दिसंबर में 327 करोड़ थी। और देखिए दिसंबर क्वार्टर ऑलरेडी इनका थोड़ा वीक ही रहता है। आप यहां देखें दिसंबर 2020 56 करोड़, फिर सीधा 208 करोड़, 232 करोड़, फिर सीधा जंप होकर के 309 करोड़, ठीक है। बल्कि आप ईयर ऑन ईयर ही ले लें, ठीक है। और उसके बाद सबसे कम कब आया, फिर दिसंबर में सबसे कम रहा। ये एक मार्च एक्सेप्शन था दोस्तों, वरना उसके बाद फिर देखें तो स्टॉक 314 करोड़। और कंपनी को आप देखेंगे ना तो 6 करोड़ का लॉस शो की है कंपनी, जो पिछले क्वार्टर में 94 करोड़ रुपीस का आपको यहां पर प्रॉफिट शो कर रहा था, ठीक है। सो और देखिए तो यहां पे आप पाएंगे भैया एक साल पहले ही 129 करोड़ का प्रॉफिट था।
तो ओवरऑल समझे कंपनी का जो आपको देखिए सबसे अच्छा जो आपको मिलेगा वो लगभग सितंबर के आसपास ही आपको नंबर दिखेंगे, 25 करोड़, एक सौ उनतीस करोड़, फिर भाई साहब सबसे अच्छा प्रॉफिट इनका सितंबर में। तो सितंबर में कंपनी के लिए सबसे अच्छे नंबर्स आते हैं। तो ये चीज़ आप अपने ध्यान में रखना है और इसीलिए मैं कह रहा हूँ अगर आपका विजन लंबा है इन स्तरों पे धीरे धीरे एक्यूमुलेट कर सकते हैं, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे तो कंपनी का जो एक बड़ा झटका जो निवेशकों को लगता है वो ये है भाई कि जो बड़े इन्वेस्टर है ना यहाँ पे स्टॉक में आशीष कचोलिया, वो अपनी स्टेक 2.25 से घटा करके 1.36 कर दिए हैं। अब हमको ये देखना है कि जब नेक्स्ट मार्च में जब आप कह सकते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न आएगा तो क्या आशीष कचोलिया जी 1.36 से भी नीचे ले आएंगे? अगर ऐसा होगा ना तो फिर वो बहुत डेंजरस हो जाएगा। हाँ, एक पॉजिटिव ये है कंपनी जो है आप देखिए मार्च 2022 में बल्कि जून 2021 में 40.78% का स्टेक रखते थे प्रमोटर, जो अब बढ़ करके 50% से भी ऊपर चला गया है। तो आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि प्रमोटर जो है धीरे धीरे अपना जो एक्यूमुलेशन है वो जारी रखा हुआ है, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है कि जो इन्वेस्टर हैं, जो स्मार्ट इन्वेस्टर रहते हैं, वो सितंबर अक्टूबर सितंबर अक्टूबर के आसपास बेस्ट एग्रो जैसी कंपनीज में प्रॉफिट बुक कर लेते हैं और आप इसे सितंबर के आसपास तक उसे धीरे धीरे एक्यूमुलेट करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो नेक्स्ट क्वार्टर आने वाला है वहां पे जो नेक्स्ट आप कह सकते हैं सितंबर का जब रिजल्ट आएगा इस साल के मैं कह रहा हूं, तब से पहले जो निवेशक है वो धीरे धीरे आराम से इन स्टॉक्स को एक्यूमुलेट कर सकते हैं, ताकि जब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की बात आए तो वो आप कह सकते हैं एक अच्छा खासा प्रॉफिट कर सके। क्योंकि देखिए जब इतनी ज़्यादा गिरावट हो जाती है, जब इतने ज़्यादा हो जाती चीज़ें गिरावट, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद भाई सिर्फ एक आप कह सकते हैं सिर्फ एक क्वार्टर लगता है, वन टू टू क्वार्टर, अगर आपने अच्छे नंबर दे दिए स्टॉक वापस से शानदार रैली करता है। और देखिए कोई स्टॉक अगर आपको एक से दो साल के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट ज़्यादा का रिटर्न दे दे, ठीक है, या इवन मैं कहता हूँ सेवेंटी परसेंट के आसपास का रिटर्न भी दे दे, तो ऑन एन एवरेज आप पैंतीस परसेंट रिटर्न ले रहे हो, विच इज नॉट बैड, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए। और आपको सबसे चीज़ एज अ रिटेल निवेशक वो मौका दे रही है एक्यूमुलेशन करने का। देखिए वो निवेशक जिनके पास बहुत पैसे रहते हैं भाई, जो जब चाहे माल उठा सकते हैं, जब चाहे इकट्ठा लमसम निवेश कर सकते हैं, वो अलग इन्वेस्टर होते हैं। रिटेल निवेशक ऐसा होता है कि भाई उसके पैसे उतने ज़्यादा नहीं रहते हैं, वो स्टॉक जो आपको एक्यूमुलेशन का मौका दे रहे हों वही तो खरीदारी के लिए आपको चांसेस देते हैं, ठीक है। तो मुझे ये लगता है एज अ लॉन्ग टर्म निवेशक बेस्ट एग्रो में इस समय में अगर आप एक्यूमुलेट कर, कर सकते हैं तो करिए, लेकिन याद रखिएगा अभी भी स्थिति ठीक नहीं है, क्योंकि जो लास्ट चीज़ मैं आपको बताने वाला था, कहा यह जा रहा है कि इस बार शायद अल नीनो आपको भारत में आता दिखाई दे और ये एक बहुत बहुत बड़े खतरे की घंटी हो सकती है इन्वेस्टर्स के लिए, ठीक है। और उसके बाद इन स्टॉक्स में और शायद ज़्यादा दबाव देखने को मिले, तो ये चीज़ें आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा। सिर्फ इसलिए स्टॉक नीचे आ रहा है तो बहुत बड़े स्तर पर खरीदने से भी आप कह सकते हैं चीज़ें प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। तो आप यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये स्टूडियो का अंत है। जय हिंद।